दोस्तों, वैसे तो इंटरनेट की दुनिया में लाखों website है, लेकिन उनमें से कुछ websites यहाँ पे मैं बताने वाला हूँ। मैं लेके आया हूँ आपके लिए पंद्रह website. अयो अन्ना, सतीश जी, एक मिनट, मेरा एक सवाल है, ये सारी website ऑफिस में काम आएगी क्या और ये फ्री में है क्या? अन्ना का कहना है कि भाई ये website ऑफिस के काम की है क्या? इनमें से कुछ website आपको काम आ सकती है ऑफिस में, लेकिन कुछ website थोड़ा सा यूनिक कुछ सीखने मिलेगा, कुछ नया सीखने मिलेगा, ज़रूरी नहीं कि वो ऑफिस के काम में ही आए। तो ऐसी पंद्रह website अगर आप जानने में इंटरेस्ट हो तो वीडियो एंड तक देखिएगा। मैं सतीश, कंप्लीट Technology चैनल में आप सबका स्वागत करता हूँ। Let's begin. Website number one, nine nine dot com, जहां से आप Download कर सकते हैं ढेर सारे सॉफ्टवेयर के पैकेजेस। यहाँ पे देखिए, इस website को मैंने विजिट किया है, जहाँ पे वेब ब्राउजर, डॉक्यूमेंटेशन के सॉफ्टवेयर, मैसेजिंग के सॉफ्टवेयर, मीडिया सॉफ्टवेयर जैसे वीएलसी मीडिया प्लेयर या फिर अलग-अलग मीडिया सॉफ्टवेयर का यहाँ पे आपको पैकेजेस मिल रहा है। रन टाइम यूटिलिटीज मिलेगी, इमेजिंग के सॉफ्टवेयर पैकेज मिलेंगे, ऑनलाइन स्टोरेज के लिए सॉफ्टवेयर पैकेज मिलेंगे, फाइल शेयरिंग के लिए सॉफ्टवेयर पैकेज मिलेंगे, ढेर सारे सॉफ्टवेयर यहाँ पे एक जगह पे आपको मिलेंगे नाइन नाइन डॉट कॉम पे दोस्तों, तो जरूर चेकआउट कीजिएगा। Website number two, toppy share dot com, जहां से आप अपनी फाइल को शेयर कर सकते हैं अपने दोस्त के साथ। उसके लिए आपको करना क्या है, यहाँ पे देखिए select the files you want to send, आप यहाँ पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे आप अपनी जो भी फाइल शेयर करना चाहते हैं, जितनी भी बड़ी फाइल है, आपके पास कोई भी बड़ा वीडियो है, वो आप यहाँ पे सिलेक्ट कीजिए। जैसे मैंने एक वीडियो सिलेक्ट किया है, तो जैसे उस फाइल को आप यहाँ पे सिलेक्ट करोगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं एक लिंक आ चुकी है। ये लिंक आप किसी के भी साथ शेयर करोगे तो वो इस फाइल को Download कर सकता है और यहाँ पे आप जितनी बड़ी चाहिए उतनी फाइल शेयर कर सकते हैं। फाइल शेयरिंग के लिए अच्छा प्लेटफॉर्म है। अगर आपके पास बड़ी फाइल है, आपके पास गूगल ड्राइव में स्पेस नहीं है, तो आप इस website का इस्तेमाल कर सकते हैं। Website number three, dictation dot I O. इस website से आप बोलकर टाइप कर सकते हैं। इस website को विजिट करने के बाद यहाँ पे आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस मिलेगा, नीचे स्टार्ट ऑप्शन मिलेगा। स्टार्ट करने के बाद अगर आपका माइक कनेक्टेड है तो आप जो भी बोलोगे वो टाइप होगा यहाँ पे दोस्तों। डिक्टेशन डॉट आई ओ, अगर आपको कोई बोलकर टाइप करना है बहुत बड़ा लेसन वगैरह, तो आप dictation dot I O website पर जा सकते हैं। Website number four, auto draw dot com, जहां पे आप ऑटोमेटिकली शेप्स ड्रॉ कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे स्टार्ट ड्राइंग करेंगे, आपने सपोज यहाँ पे ट्रायंगल बना दिया तो ट्रायंगल से रिलेटेड जितने भी शेप्स है यहाँ पे ऊपर आपको मिल जाएंगे। प्रॉपर ट्रायंगल चाहिए या कुछ कुछ और चाहिए या फिर कुछ और चाहिए तो यहाँ से आप उसे सिलेक्ट कर सकते हैं। आपने यहाँ पे सर्कल ड्रॉ कर लिया तो सर्कल से रिलेटेड ढेर सारे शेप्स आपको मिलेंगे और तुरंत यहाँ पे वो ड्रॉ होकर आ जाएगा। Auto draw dot com. Website number five, private note dot com, जहां पे आप कुछ प्राइवेट नोट लिख के इसे शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, किसी सीक्रेट पर्सन के साथ। तो यहाँ पे पूरी की पूरी प्राइवेट नोट लिखो, क्रिएट नोट बटन पे क्लिक करो और जैसे आप क्रिएट नोट बटन पे क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे एक लिंक मिलेगी। ये लिंक आप जिसके साथ शेयर करोगे वो इस मैसेज को पढ़ सकता है और यहाँ से आप डिस्ट्रॉय नोट भी कर सकते हैं। तो इसका मतलब ये होता है कि एक कॉन्फिडेंशियल मैसेज आप किसी के साथ शेयर कर सकते हैं। अब आप बोलोगे वैसे भी हम व्हाट्सएप पे मैसेज सेलेक्ट करके डिलीट कर सकते हैं, लेकिन ये मैसेज इस लिंक के अंदर हाइड रहेगा और ये मैसेज आप जब चाहे तब डिस्ट्रॉय भी कर सकते हैं। Website number six, Jhamjar dot com. Jhamjar, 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 कुछ भी झमझार बोलो या झामझार बोलो, झमझार डॉट कॉम पे विजिट करो, जहां पे आपको ढेर सारे फाइल का कन्वर्जन करने का ऑप्शन मिलता है। जैसे आप किसी भी वीडियो फाइल को ऑडियो में कन्वर्ट करना चाहते हैं एम में वगैरह, तो आप यहाँ से एम पी फॉर्मेट सेलेक्ट कर सकते हैं। या पीडीएफ में कोई वर्ड डॉक्यूमेंट कन्वर्ट करना चाहते हैं, कोई पीडीएफ फाइल को इमेज में कन्वर्ट करना चाहते हैं, ऐसे ढेर सारे फॉर्मेट यहाँ पे मिलते हैं और ये सारी चीज़ें यहाँ पे फ्री में मिलती है। बस यहाँ पे आपको चूज़ फाइल करना है, फिर कन्वर्ट में जो चाहिए वो कन्वर्ट सेलेक्ट करना है और कन्वर्ट नाउ पे क्लिक करना है। तो किसी वीडियो को एम में कन्वर्ट करो, किसी वर्ड को पीडीएफ में कन्वर्ट करो, एक्सेल फाइल को पीडीएफ में कन्वर्ट करो, आप जो करना चाहते हो वो करो झमझार डॉट कॉम पे। Website number seven, Mathway dot com. गणित की क्रिया अगर आप करना चाहते हैं, मतलब मैथमेटिक कैलकुलेशंस, अलजेब्रा कैलकुलेशंस, तो यहाँ पे आप आ जाओ मैथवे डॉट कॉम पे और यहाँ पे ढेर सारे आपको मैथ कैलकुलेशंस के ऑप्शंस मिल जाएंगे। आप जो चाहिए वो कैलकुलेशंस यहाँ पे कर सकते हैं मैथवे डॉट कॉम की मदद से। Website नंबर एट, ये website आपको तभी काम आएगी जब आपने कोई फोटो खींचा और आपको पता ही नहीं कि यार बैकग्राउंड में कुछ गड़बड़ हो गया है, मतलब बैकग्राउंड में कुछ अनवांटेड चीज़ें आ गई है, तो वो बैकग्राउंड को आप रिमूव कर सकते हैं बहुत ही आसानी से रिमूव डॉट बीजी इस website से। तो करना क्या है आपको, यहाँ पे देखिए रिमूव डॉट बीजी पे आ जाओ, अपलोड इमेज पे क्लिक करो, पिक्चर्स में यहाँ पे आपका पिक्चर सेलेक्ट कर लो, जैसे मैंने कर लिया है, और कुछ ही सेकेंड्स के अंदर उस पिक्चर का बैकग्राउंड रिमूव होकर आपको दिखाई दे रहा है। यहाँ पे देखिए बैकग्राउंड पूरा का पूरा रिमूव हो गया। ओरिजिनल पिक्चर देखना चाहते हो तो ओरिजिनल देखिए कैसा था, रिमूव बैकग्राउंड में देखिए किस तरह से आ रहा है। वाओ, इंटरेस्टिंग है। Website number nine, natural readers dot com. इस website पे आप कोई पीडीएफ आपके पास फाइल है, पूरा का पूरा बुक आप सुनना चाहते हैं, देखिए आपके पास पीडीएफ बुक पड़ा है, उसे आप सुनना चाहते हैं, तो उस पूरे पूरे पीडीएफ फाइल को यहाँ पे ऐड फाइल्स में जाकर ऐड करो। इस website पे जाकर यहाँ पे देखिए डॉक्यूमेंट, टेक्स्ट, इमेजेस आप ऐड कर सकते हैं। ऐड करने के बाद यहाँ पे एक प्ले बटन दिखाई दे रहा है, जिसे प्ले करके आप इसे सुन सकते हैं। पूरा पीडीएफ यहाँ पे रीड होगा, राइट, क्योंकि ये website है नेचुरल रीडर्स डॉट कॉम, जिसके जरिए आप अपने बुक को सुन सकते हैं, बुक को सुन सकते हैं, क्या बात है। लेकिन इस website को यूज़ करने के लिए आपको लॉगिन करना पड़ता है और लॉगिन फ्री में वैसे, don't worry. Website number ten, the noun project dot com. इस website से आप ढेर सारे आइकॉन्स Download कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे सर्च भी कर सकते हैं। फाइव मिलियंस आइकॉन्स यहाँ पे आपको मिलने वाले हैं। आइकॉन्स पे जाकर क्लिक कर सकते हैं। आपको फोटो चाहिए तो आप फोटो जाकर सर्च कर सकते हैं। जैसे मैं कंप्यूटर के फोटोज़ यहाँ पे चाहता हूँ तो मैंने कंप्यूटर टाइप किया, सर्च किया, तो कंप्यूटर से रिलेटेड फोटोज़ यहाँ पे आपको ढेर सारे मिलेंगे। आप आइकॉन चाहते हैं, फोटो चाहते हैं, सब कुछ यहाँ पे फ्री में मिलेगा the noun project dot com पर। ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। Website नंबर इलेवन कुछ काम की नहीं है, लेकिन ऐसी भी website होती है। कैसे? जैसे यहाँ पे मैंने इस website को विजिट किया, पॉइंटर पॉइंटर डॉट कॉम। अब ये पॉइंटर पॉइंटर डॉट कॉम क्या है? माउस पॉइंटर जैसे मैं यहाँ पे घुमाऊंगा, जहाँ पे भी मेरा माउस पॉइंटर है वहाँ पे ये उंगली करेगा। आई मीन टू से वहाँ पे एक फ़ोटो आ जाएगा और फोटो में जो फर्स्ट फिंगर से वो दिखाएगा कि माउस पॉइंटर आपका यहाँ पे। देखिए मैंने माउस पॉइंटर यहाँ पे रखा है, अब कोई और पिक्चर आएगा, बता रहा है कि माउस पॉइंटर यहाँ पे। मैंने माउस पॉइंटर इस साइड रखा है, उम्मीद है आपको रिकॉर्डिंग में चीज़ें प्रॉपर दिखाई दे रही होगी। ये देखिए, ये इंसान बता रहा है कि भाई ये उंगली करके बता रहा है कि भाई यहाँ पे माउस पॉइंटर है। तो यहाँ पे उंगली करने वाली website है बेसिकली, आई मीन टू से ये माउस पॉइंटर का पोजीशन बताएगा। आप किधर भी रखो, मैंने बहुत बार ट्राई करके देखा, मैं ऐसे मतलब क्यूरियोसिटी, आउट ऑफ क्यूरियोसिटी मैंने चेक किया कि भाई ये क्या है बेसिकली। तो मैंने देखा माउस पॉइंटर पूरे स्क्रीन पर घुमाते हुए, तो उन्होंने प्रॉपरली यहाँ पे पिक्चर्स रखे। तो ये एक अलग यूनिक website है, बस इससे आपके ऑफिस का काम कुछ होने वाला नहीं है, बट कुछ नया जानने के लिए आपको मिलेगा कि ऐसी भी website, ऐसे भी लोग कुछ बनाते हैं एंटिक।
होते हैं लोग। Website नंबर ट्वेल्व फोटोफनिया डॉट कॉम। आजकल बर्थडे का ट्रेंड है, अगर किसी का बर्थडे आ गया तो उसके फोटो को अच्छे से डेकोरेट करके आप क्या करते हो, उन्हें भेजते रहते हो या व्हाट्सअप स्टेटस पे रखते हो, तो वो आजकल ट्रेंड है। मैं नहीं रखता हूँ लेकिन आप रखते होंगे, मैं बता रहा हूँ। तो यहाँ पे करना क्या है बेसिकली, अगर आपको किसी का फोटो बनाना है अट्रैक्टिव फोटो, तो आपको यहाँ पे टाइम बिल्कुल वेस्ट नहीं करना है। यहाँ पे बस फोटोफनिया डॉट कॉम पे जाना है। आपको लगता है कि यार उसका बर्थडे तो उसको न्यूज़पेपर में हैप्पी बर्थडे करके लिख के दिया जाए, तो यहाँ पे न्यूज़पेपर में उनका फोटो आप रख सकते हैं। बस चूज़ फोटो पे जाना है, यहाँ पे अपलोड फ्रॉम पीसी, यहाँ पे जो भी आपके पास फोटो पड़ा है उसे सिलेक्ट कर लेना है। जैसे मैंने एक फ़ोटो सिलेक्ट कर लिया, ये लोड होने देने के बाद आप क्रॉप करना चाहते हो तो क्रॉप कर सकते हैं, मैं वैसे रखना चाहता हूँ। यहाँ पे हैप्पी बर्थडे लिखना चाहते हैं, कुछ भी लिखना चाहते हैं आप लिख सकते हैं। मैं फिलहाल यहाँ पे वांटेड लिखता हूँ, एग्जाम्पल के लिए दिखा रहा हूँ, वांटेड और मेरा फोटो आ चुका है। तो ऐसे न्यूज़पेपर में, कप के ऊपर, ऐसे ढेर सारे अलग अलग जगह पे आप फोटोज़ प्लेस कर सकते हैं। फोटोपनिया डॉट कॉम काफ़ी अच्छा है, फनिया है, चेकआउट ज़रूर कीजिएगा। Website नंबर थर्टीन, इस website को देख के आप जरूर चौंक जाओगे, आप बोलोगे ऐसी भी website होती है? जी हाँ, ऐसी भी website होती है। यहाँ पे क्या है कि आपको आपका बर्थ डेट एंटर करना है। जैसे एग्जांपल के लिए कोई भी बर्थ डेट एंटर करो, जैसे मैंने एक बर्थ डेट यहाँ पे लिया है, एग्जांपल के लिए मैं ले रहा हूँ, सपोज ले रहा हूँ ले रहा हूँ यहाँ पे 1998 का किसी का बर्थडे है, ओके एग्जाम्पल के लिए, राइट, 14 अक्टूबर 1998 मैंने लिया। और वो क्या है, मेल फीमेल वो चूज़ किया, उसका बॉडी मार्क्स इंडेक्स मैंने लेस देन 25 रख दिया, चलो ठीक है। स्मोक करता है क्या, वो यहाँ पे चेक कर सकते हैं, स्मोक करता है तो कितना पीता है वो भी पूछा है उन्होंने कि भाई कितना पीते हो सिगरेट। और उसके बाद यहाँ पे आपका आउटलुक कैसे वो आप मेंशन कर सकते हैं। उसके बाद अल्कोहल कंजम्पशन करते हैं क्या, येस और नेवर, ये आप रख सकते हैं क्योंकि उसके हिसाब से आपके एज वहाँ पे डिसाइड होगा। मतलब आप यहाँ पे बर्थडे डेट एंटर करो, आपको क्या पता चलने वाला है, आपका एंड डेट पता चलने वाला है। तो यहाँ पे अपने कंट्री भी डिसाइड कर लिया, कंट्री वाइज भी मरेंगे, क्या बात है, इंडिया कंट्री, कंट्री भी सिलेक्ट करो उन्होंने बोला है, ओके। उसके बाद आपका यहाँ पे राइट साइड में बी एम आई कैलकुलेट करना है तो आप कर सकते हैं। फिलहाल बी एम आई मैंने डायरेक्टली रखा है। सबमिट करके देखते कि भाई ये वाला जो बर्थडे है जिसका चौदह अक्टूबर वो कब जाएगा। प्रेडिक्ट किया गया है उसका एंड डेट है at the testing your twenty four age year से अभी, और zero month six year six days old है, और आप कितना जियोगे नीचे दिया, you will live to be seventy two years five months and fourteen days. और ये आपका यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि भाई कितने दिन आपके जीने के बाकी है, कि कभी आप जाने वाले हो वो भी आपको दिखाई दे रहा है। आप जाओगे सैटरडे के दिन, शुभ दिन है, आप मतलब जिसका भी बर्थडे है वो, और twenty eighth March twenty seventy one में जाएंगे, क्या बात है, राइट। पता नहीं ये website भगवान ने तो नहीं बनाई, मजाक कर रहा हूँ <laughs> लेकिन ऐसी भी website होती है यार, इंसान क्या नहीं बना सकता। डेथ क्लॉक डॉट कॉम, मतलब बर्थडे डेट एंटर करो, आपका एंड डेट पता चलेगा। Website नंबर 14, ये भी website इतनी काम की नहीं है लेकिन थोड़ा सा टाइम पास की है। जैसे आप अपना नाम एंटर करो, यहाँ पे मैंने एंटर किया मेरा नाम, अपने पार्टनर का नाम एंटर करो जिसे आप प्यार करते हो या जिससे जो भी है व्हाटएवर, वो नाम एंटर करो। यहाँ पे आपका जेंडर सेलेक्ट कर लो और कैलकुलेट लव, लव परसेंटेज, ये आपको पता ही होगा शायद, लेकिन फिर भी मैं आपको दिखा रहा हूँ। जैसे मैंने मेरा और वाइफ का डाल दिया। ओह, कल तो इसमें 97 आ रहा था, आप 79। तो आप अपना लव परसेंटेज ऐसा दिखा सकते हैं। मैं बस दिखा रहा हूँ कि भाई ये एक website है, ऐसी भी website है, जिनको पता नहीं उनके लिए, जिनको ऑलरेडी पता है तो कमेंट सेक्शन में लिख दो सर हमें ये पता है। जिन website के बारे में आपने पहले से जाना है वो ज़रूर बता देना। और एक लास्ट website जिसके ज़रिए आप कुछ अलग क्रिएटिव कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है website के ऊपर इस तरह का जो फॉर्मेट है, इस तरह का नाम आप लिखना चाहते हैं, आप अपना नाम बर्निंग में लिखना चाहते हैं, तो इसके लिए आपको विजिट करना है cool text dot com, cool text dot com visit करना है और यहाँ पे आपको बर्निंग की जगह आपका नाम लिखना है। जैसे मैंने लिखा बर्निंग की जगह आ, मेरा ही नाम लिख देता हूँ, चलो किसी और को क्यों जलाऊँ मैं। ओके, मैं किसी और पे जलता भी नहीं, जलाना भी नहीं है मुझे, ये बोलना था। यहाँ पे मैंने लिख दिया और ये जल रहा है और इसे आप Download भी कर सकते हैं, राइट क्लिक करके इसे आप सेव भी कर सकते हो। तो ऐसे ढेर सारे यहाँ पे आप अलग अलग नेम बना सकते हो और बहुत सारी चीज़ें कूल टेक्स्ट डॉट कॉम के ऊपर। तो ये पंद्रह website जिनमें कुछ एंटिक website थी, कुछ काम की website थी, क्लब करके मैंने एक वीडियो बनाया। मुझे लगा कि यार ये कुछ आपको पता होना चाहिए, क्योंकि मैं आपको कंप्यूटर टिप्स और ट्रिक्स बताता हूँ, तो ये आपको ज़रूर पता होना चाहिए। साथ ही में मैं कहना चाहूँगा कि अगर आपको मेरी टीचिंग स्टाइल पसंद है, मैं जो भी पढ़ा रहा हूँ समझ में आता है, मज़ा आता है सीखने में, तो डिस्क्रिप्शन में जाइए, मेरी website की लिंक है जहाँ पे ढेर सारे कंप्यूटर कोर्सेज आपको घर बैठे बैठे सीखने मिलेंगे। साथ ही में मेरे जितने भी चैनल हैं उनके लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिए। और लाइक करो इस वीडियो को, अच्छा लगा है तो शेयर करो, सब्सक्राइब करो। मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अपना ख्याल रखो, सीखते रहो, सिखाते रहो। Bye bye.